क्या चमकता हुआ तांबे का लोटा है। ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल मार्केट से नया नया खरीद के लाए हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये लोटे की हालत पहले कुछ ऐसी थी कि ये बिल्कुल ही गंदा था। तो सेम वही लोटा है, आपको विश्वास नहीं हो रहा ना? हो जाएगा। वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि तांबे के लोटे को कैसे बिना मेहनत के आप नया जैसा बना सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, Ashu's Cooking Magic से मैं हूं आशु। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये है तांबे का 35 साल पुराना लोटा और इसमें हल हरी वाली जो काई होती है, जो हरे रंग की चीज़ काई होती है, वो बिल्कुल सूख के चिपक गई है। ये तो पीताम्बरी से भी नहीं साफ़ हुआ, इसको हम साफ़ करेंगे मैजिकल पानी से। तो यहाँ पे हमने एक बोल में पानी ले लिया है और इसमें हम नमक डाल दे रहे हैं, दो तीन चम्मच, जितना गंदा हो उस हिसाब से आप इसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं। नमक डाल दिया है, विनेगर डाल देंगे एक कप के करीब। तो विनेगर वही वाला जो हम खाने में यूज़ करते हैं। इसके बाद हम इसमें नींबू डाल देंगे। तो सारी खट्टी चीज़ें ही हैं, विनेगर, नींबू, ये सब खट्टी चीज़ें होती हैं जिससे कि तांबा पीतल के बर्तनों को साफ़ करने में आसानी होती है। तो नींबू डाल दिया है और अब इस सारे पानी को हम अच्छे से घोलेंगे, जिससे कि ये मैजिकल पानी एक बहुत ही पावरफुल जादुई पानी बन के तैयार हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे आपको तांबे का लोटा डाल के दिखाती हूँ। तो जैसे ही पानी के संपर्क में तांबा आएगा तो देखिए अंदर से उसका कलर चेंज होने लग गया। देखा आपने? और कभी-कभी होता है ना, बर्तन में हम अंदर हाथ नहीं डाल पाते तो उसको रगड़ नहीं पाते हैं। तो इस पानी से आप वो भी तांबे के बर्तन साफ़ कर सकते हैं जिसमें आपके हाथ ना जा पाए। जैसे कि तांबे की बॉटल होती है ना, उसको भी आप साफ़ कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है कि जो नींबू हमने निचोड़ा था उस नींबू के छिलके से हल्का हल्का रब कर देते हैं, जिससे कि सारी गंदगी अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पे देखिए, जहाँ पे हम कलावा बांधते हैं ना, वहाँ पे भी हरा हरा जम गया था। तो इसको हाथों से हम हल्के से ऐसे ऐसे रब कर दे रहे हैं, हल्का हल्का सा पूरे लोटे की बाहरी सतह पे भी नींबू रगड़ दे रहे हैं। और दोस्तों, अगर आप लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए ना तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो नींबू रगड़ दिया है और इस मैजिकल पानी को हम इसमें भर के रख देंगे, क्योंकि हमें मेहनत तो करनी नहीं है। तो ये पानी को डाल देंगे, ये पानी धीरे धीरे जो हरी वाली काई है उसको फुला देगा और थोड़ी देर में हमारा लोटा बिल्कुल चमक के नया जैसा हो जाएगा। तो बस नींबू का छिलका है, उससे भी हम ऊपर भी हल्का हल्का सा रब कर दे रहे हैं। अच्छा लग रहा है तो मैं रगड़ दे रही हूँ। लगभग ये पानी भर के हम इसको आधा पौन घंटे के लिए छोड़ देते हैं। अपने आप आप देखिएगा कैसा जादू की तरह ये रिज़ल्ट आएगा। आपको यकीन, जब आप खुद करेंगे तब आपको यकीन हो जाएगा कि हाँ, ये कितना पावरफुल पानी। तो देखिए थोड़ी देर में लोटे का कलर कैसा चेंज हो गया, पानी बिल्कुल ग्रीन कलर का हो गया। देखिए आप, ग्रीन कलर का, क्योंकि जो हरे रंग की काई अंदर जमा थी वो सारी फूल गई है। अब हम इस पानी को दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे।
तो बस यहाँ पे हम एक बोल लाते हैं और उसमें हम ये पानी डाल देते हैं। तो पानी का कलर देखिए बिल्कुल ग्रीन है और अंदर से लोटा देखिए बिल्कुल साफ़ है, है ना, बिल्कुल जादुई। तो इस तरीके से आप तांबे की बॉटल, तांबे का मटका जो उसमें भी आप पानी रखते हैं उसको बिना हाथ लगाए अंदर से साफ़ कर सकते हैं। अब क्या करना है, बर्तन साफ़ करने वाला जो जूना होता है उसमें हल्का सा विम लिक्विड ले लीजिए और हल्का सा तांबे को बाहर से स्क्रब कर दीजिए, तांबा आपका चमक के नए जैसा हो जाएगा। तो बस यहाँ पे हमने इसको स्क्रब कर दिया है लगभग एक से दो मिनट के लिए। तो फटाफट हमने स्क्रब कर दिया है और इसको सादे पानी से हम धो देंगे। बस इतना ही करना है, आपका तांबे का लोटा बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा। 30 से 35 साल पुराना लोटा है ये, अंदर से देखिए बिल्कुल, बाहर से देखिए बिल्कुल चमक के नया जैसा हो गया। भाई मुझे तो बड़ा मज़ा आया इस लोटे को साफ़ करने में। अब आप लोग के घर में अगर तांबे की बॉटल है, तांबे की मटका है तो उसको भी साफ़ कर लीजिए, सादे पानी से इसको धो दीजिए। अब तांबे का बर्तन अगर आपको लंबे समय तक चमका के रखना है तो उसका भी तरीका मैं आपको बता देती हूँ। जब भी तांबे के बर्तन को आप धोइए तो उसको सूती कपड़े से ज़रूर पोंछ दीजिए, उस पर पानी नहीं होना चाहिए। पानी के छींटे होने से ही उस पर कलर चेंज होने लगता है। तो बस आप लोग भी फटाफट अपने तांबे का लोटा, बॉटल, बाल्टी, मटका जो भी है सब चमका लीजिए। साथ ही में दोस्तों इस तरीके से आप अपने पूजा पाठ के गंदे से गंदे बर्तनों को भी साफ़ कर सकते हैं, चमका सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरा आज का वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन उसे ज़रूर प्रेस करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल है। हंड्रेड परसेंट बहुत बढ़िया रिजल्ट आएगा। तो चलिए अब आप लोग ट्राई करिए और अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट के द्वारा शेयर करिएगा। हम फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.